साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ। साखी का शीर्षक है सेवा की कीमत। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, श्याम प्रसाद जी अपने परिवार के साथ एक सुखमय जीवन व्यतीत कर रहे थे। घर में श्याम प्रसाद जी की पत्नी दुर्गा देवी, उनके दो पुत्र, दो बहुएं और चार पोते पोतियां एक संयुक्त परिवार की तरह रहते थे। बेटे और बहुएं सभी श्याम प्रसाद और उनकी पत्नी दुर्गा देवी का बहुत आदर करते थे तथा हमेशा उन्हीं की सेवा में लगे रहते थे। अपनी ईमानदारी, मेहनत और लगन से श्याम प्रसाद जी ने बहुत धन दौलत इकट्ठी की थी। एक दिन की बात है कि दिल का दौरा पड़ने से श्याम प्रसाद जी की मृत्यु हो गई। उनकी अचानक मृत्यु से उनकी पत्नी दुर्गा देवी का रो रो कर बुरा हाल था, लेकिन जीवन की गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए परिवार के सभी सदस्यों ने अपने दिल पर पत्थर रख लिया। साध संगत जी, श्याम प्रसाद जी की मृत्यु के बाद अब सारी धन दौलत की मालकिन उनकी पत्नी दुर्गा देवी बन गई। अब तो उनके बेटे और बहुएं उनकी बढ़ चढ़कर सेवा करने लगे। दुर्गा देवी तो यही समझती रही कि क्योंकि अब पिता की मृत्यु के बाद वो अकेली रह गई हैं, इसीलिए उनके बच्चे अपना कर्तव्य समझकर उनकी सेवा कर रहे हैं। लेकिन असल में तो दुर्गा देवी के बेटे और बहुओं के मन में सेवा भाव नहीं था। साध संगत जी, उन सभी के मन में अपना अपना स्वार्थ छिपा हुआ था। उन सभी की इच्छा माँ के पास रखी धन दौलत को हड़पने की थी। और आखिरकार एक वो दिन भी आ गया जब दुर्गा देवी के दोनों बेटों ने माँ को बहला फुसलाकर पूरी संपत्ति और धन दौलत पर अपना कब्जा कर ही लिया। अपने दोनों बेटों में सब कुछ बराबर बराबर बांटकर दुर्गा देवी ने चैन की सांस ली। लेकिन सब कुछ बेटों के नाम करते ही बेटों का असली चेहरा सामने आ गया। साध संगत जी, कल तक उनके जो बच्चे उनकी सेवा में लगे रहते थे वो ही सब अब दुर्गा देवी से कतराने लगे। अब दुर्गा देवी को एक घूंट पानी पिलाने वाला भी कोई नहीं था। अकेली बैठी दुर्गा देवी अपनी किस्मत पर रोती रहती थी, अपनी किस्मत को कोसती रहती थी।
लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि धन दौलत खत्म तो माँ और बेटों का रिश्ता भी खत्म ही हो गया था। साध संगत जी, कुछ महीने तो यूं ही कट गए। एक दिन दुर्गा देवी की छोटी बहन उनसे मिलने आई तो अपनी बहन की हालत देख वो अपने आंसू रोक नहीं पाई। कहाँ तो सब पर नाज करने वाली श्याम प्रसाद की पत्नी दुर्गा और कहाँ एक भिखारी सा जीवन व्यतीत करती दुर्गा देवी। दुर्गा देवी की बहन ने उन्हें इस दम घुटते जीवन से उबारने का वादा किया और फिर वो वहाँ से चली गई। एक सप्ताह के बाद दुर्गा देवी की छोटी बहन फिर आई, लेकिन जब वो घर में आई तो उनके हाथ में एक बैग था। उस बैग को दुर्गा देवी की बहन ने इस तरह से पकड़ रखा था कि दुर्गा देवी के बेटे और बहुएं भी उस बैग को देख सकें। वो बैग सीधा दुर्गा देवी के कमरे में लेकर गई और ऊंची आवाज़ में कहने लगी, दीदी, जो गहनों की पोटली आपने मेरे पास रखवाई थी, ये वही पोटली है, अब आप इसे अपने पास रखो। फिर दुर्गा देवी की बहन ने अपनी बहन के कान में कुछ कहा और वो वहाँ से चली गई। दुर्गा देवी ने तुरंत वो बैग उठाया और अपनी अलमारी में बंद करके रख दिया। उधर दुर्गा देवी के दोनों बेटे और बहुएं कान लगाकर सारी बातें सुन रहे थे। उन सभी की आंखों में एक अजीब सी चमक दिख रही थी कि माँ के पास फिर से गहनों से भरा हुआ बैग जो आ गया था। साध संगत जी, बस फिर क्या था, उन गहनों को हथियाने के चक्कर में दुर्गा देवी के बेटे और बहुओं ने फिर से उनकी देखभाल और सेवा करनी शुरू कर दी। रोज कोई नया पकवान बनता, कोई उनके लिए बाजार से फल लेकर आता, जरा सी खांसी जुकाम होने पर डॉक्टर को बुला लिया जाता। ये समझिए कि दुर्गा देवी का उस घर में पूरा ख्याल रखा जाने लगा। महीनों सालों बीत गए और सभी उन गहनों से भरे हुए बैग के लालच में दुर्गा देवी की खूब सेवा करते रहे। आखिरकार एक दिन ऐसा भी आया जब दुर्गा देवी को लगा कि शायद अब उनका इस धरती से जाने का समय आ गया है। तब उन्होंने अपने दोनों बेटे और बहुओं को बुलाया और वो गहनों से भरा हुआ बैग देकर उन्हें कहा कि बच्चों, अब मेरा समय तो पूरा हो गया है, इसलिए तुम दोनों इस बैग में जो कुछ भी है उसका आधा आधा हिस्सा आपस में बांट लेना और खुशी खुशी साथ रहना। बस इतना कहकर दुर्गा देवी ने आखिरी सांस ली और वो इस दुनिया से विदा हो गई। दुर्गा देवी की मृत्यु के बाद उनके बेटे और बहुओं ने चैन की सांस ली।
और कहा, चलो अब सेवा करने से छुटकारा मिला और इतने गहने भी मिल गए। जब उन्होंने बैग खोलकर देखा तो वो बैग गहनों से भरा हुआ था, मगर चूंकि वो सब पुराने ज़माने के गहने थे तो उन दोनों बेटों ने ये फैसला किया कि इन गहनों को बेचकर जो भी रुपया मिलेगा उसे वो दोनों आपस में आधा आधा बांट लेंगे। वो दोनों मिलकर सुनार की दुकान पर गए और बोले, भाई हम इन गहनों को बेचना चाहते हैं। सुनार ने बैग खोला और एक एक गहने को जांचने लगा। सब गहनों को जांच कर गुस्से में सुनार ने कहा, क्या तुम लोग मुझे मूर्ख समझते हो जो ये नकली गहने बेचने आए हो? ये सब तो पीतल के गहने हैं जिन पर सोने का पानी चढ़ा है। ये सुनकर दुर्गा देवी के दोनों बेटे हैरान हो गए और उनके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। उन दोनों का दिल बैठ गया। वो सोचने लगे, क्या हमने इन पीतल के गहनों के लिए माँ की इतने साल सेवा की? फिर वो दोनों अपना माथा पकड़कर बैठ गए। साध संगत जी, असल में हुआ कुछ यूं था कि दुर्गा देवी की बहन ने जब उनकी ऐसी बुरी हालत देखी तो उन्होंने एक योजना बनाकर पीतल के गहने लिए और उन पर सोने का पानी चढ़वा दिया और वो गहने उन्होंने दुर्गा देवी को दे दिए। उनकी इसी चाल की वजह से सारा परिवार दुर्गा देवी की अंतिम सांस तक उनकी सेवा करता रहा। साध संगत जी, माता पिता की सेवा करना तो संतान का कर्तव्य है और ये सेवा संतान को किसी लोभ या लालच में पड़कर नहीं, बल्कि सच्चे मन से और प्यार से अपने माता पिता की सेवा करनी चाहिए। आपको आज की ये साखी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर साखी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना धन nirankar ji.